हलो इस्ट्रेंज, बाले जी वाला चैनल पर आपका स्वागत है आज के वीडियो में यहाँ पर हम डिसकस करेंगे NCRT की कुछ कंट्रीज और सिटीज के बारे में कई सारे कुश्चन आपके NEET के एक्जाम में कंट्रीज और सिटीज से रिलेटेट पूछे आते हैं NEET 2019 में भी आपसे कुश्चन पूछा गया था जो यहाँ पर 10 सिटीज या कंट्रीज आपको दीगे यह आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है तो इनको अच्छी तरीके से आप याद करेंगे तो यहाँ पर आपको 10 सिटीज या कंट्रीज के बारे में आपको बताऊंगा जिन से रिलेटेट पॉइंट को आप अच्छी तरीके से समझ भी लेंगे और याद भी कर लेंगे तो सबसे पहला पॉइंट आपसे पूछा जाता है Royal Botanical Garden के बारे में Royal Botanical Garden के अगर हम बात करें तो यह वर्ड का सबसे बड़ा Botanical Garden है और यह located है क्यू लंडन इंग्लेंड में तो इंग्लेंड में सबसे बड़ा Botanical Garden है दुनिया का जिसे Royal Botanical Garden के नाम से जाना जाता है अगर हम इंडिया की बात करते हैं इंडिया का जो सबसे बड़ा बोटनिकल गार्डेन है, इंडियन बोटनिकल गार्डेन, इंडियन बोटनिकल गार्डेन की अगर बात कने, तो वेस्ट बंगॉल में, सिपुर्ख, हावरा, कोलकाता में ये सिचुएटेड है, तो ये दो point आपको अच्छी तरीके से याद करने हैं, आप ये भी याद कर सकते हैं कि largest botanical garden is royal botanical garden and largest botanical garden of India is Indian botanical garden. किसरा point है NBRI, इसका full form पहले आप याद कर लेजे, this is National Botanical Research Institute और NBRI की अगर हम बात करें तो ये लखनों में situated है, आपके exam में कई बार ये question पूछा गया है, अगला point है CDRI, पहले तो इसका full form आप याद करेंगे, this is Central Drug Research Institute और CDRI ये भी लखनों में situated है, तो ये दोनों point आप एक साथ याद कर लेंगे, NBRI और CDRI ये दोनों ही लखनों में situated है, next point है साही वाल काउ ब्रेड इन, साही वाल काउ की breeding करवाई गई पंजाब में, पंजाब में artificial selection and domestication के दोरा साही वाल काउ को develop किया गया है, और साही वाल काउ की अगर हम बात करें तो milk yielding capacities में काफी ज़ादा होती है, normally आप Darwin के concept के बारे में पढ़ते हैं, जिन्हों natural selection के बारे में बताया, लेकिन साही वाल काउ को develop करने के लिए artificial selection और domestication का यूज किया गया, next point है हिजार डेल, हिजार डेल एक सीप है और इसे develop किया गया पंजाब में, तो पंजाब के लिए पंजाब में develop किया गया, cross breeding नाम की technique का यहाँ पर यूज किया गया, next point, Montreal protocol held in, यह question काफी important है, Montreal protocol का जो relation है, यह ozone depleting substance से है, ozone depleting substance को कम करने के लिए, Montreal protocol लागू किया गया, और Montreal protocol held किया गया, Montreal सहर में, जो की Canada का एक सहर है, तो वहीं से Montreal नाम भी लिया गया है, तो Montreal protocol, Montreal Canada के एक सहर में, इसकी meeting हुई, इसी तरह अगर दूसरा हम Kyoto protocol की बात करें, Kyoto protocol का जो relation है, वो carbon dioxide की emission से है, Kyoto protocol जापान के एक सहर Kyoto में held किया गया, और अगर हम year की बात करते हैं, तो Montreal protocol 1987 में, और Kyoto protocol 1997 में held किया गया, और इनके जो नाम है, यह actually सहर के नाम से लिए गया है, point number 9 आपका है earth summit, और 10 है word summit, अब यह दोनों point एक साथ याद करेंगे ताकि confusion ना हो, अगर earth summit की हम बात करते हैं, तो earth summit यह एक सम्मेलन था, यह आप कहसे हैं, महा सम्मेलन था, जो की Rio de Janeiro नाम के सहर में हुआ, यह Brazil का एक बड़ा सहर है, जहां पर earth summit का सम्मेलन किया गया, और अगर हम बात करते हैं, word summit के बारे में, तो word summit held away, जोहांस बर्ग में, और जोहांस बर्ग साथ अफरीका का एक सहर है, तो जितने भी point यहां पर आपको दिये गए हैं, यह एक-एक point, एक-एक question के बराबर है, और यह सारे question आपके NEET के exam में पूछे भी जा चुके हैं, तो अ झाल